Hey guys, Nawaz from the nerdhaunt.com और ये है His Dark Materials Season 2 Episode 1 का रिकैप। पिछले सीजन के रिकैप के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक्स को चेक करें। मल्टीवर्स के दरवाजे को पार करके लायरा वर्ल्ड ऑफ चितिगात से पहुंचती है। ये वही शहर है जो लायरा ने लॉर्ड एजरियल के फोटो में देखा था, the city in the sky. थोड़ा घूम फिर के जांच करने पर लायरा समझ जाती है कि ये शहर बिल्कुल सूना पड़ा है। देख के लग रहा है कि यहाँ के निवासी किसी कारण इधर से जल्दी जल्दी में भाग गए। कहीं इसके पीछे भी लॉर्ड एजरियल का हाथ तो नहीं। उधर लायरा की दुनिया में मैजिस्टेरियम के कार्डिनल मल्टीवर्स के दरवाजे को बंद करने की मांग करते हैं, बट फादर मैकफेल का मानना है कि ऐसा करना चर्च की इमेज के लिए हानिकारक हो सकता है। फिर ये डिसाइड होता है कि मिसेस कोल्टर अपने इंटरोगेशन स्किल्स की मदद से मैजिस्टेरियम के कब्जे में पड़ी एक विच से मल्टीवर्स की सारी सच्चाई उगलवा लेगी, क्योंकि विचेस को पहले से ही मल्टीवर्स के बारे में जानकारी थी। फाइनली will और लायरा एक साथ आते हैं। Will Lyra के बोलने वाले डीमन को देखकर हैरान है, तो लायरा will को बिना किसी डीमन के देख के हैरान है। लायरा को लगता है कि शायद विल भी किसी घोस्ट की तरह सोललेस बंदा है, बट फिर विल इसे भरोसा दिलाता है कि he is a good boy. वो भी लायरा की तरह ही किसी दूसरी दुनिया से आया है, ऐसी दुनिया जहां पर इंसानों के पास उनके अपने बोलने वाले डीमंस नहीं होते। फिर ये दोनों साथ मिलकर शहर की तलाशी लेने का प्लान बनाते हैं। दूसरी तरफ मिसेस कोल्टर एक विच की बॉडी से क्लाउड पाइन ट्री के टुकड़े निकालकर उसे टॉर्चर करती है। मल्टीवर्स के बारे में इंफॉर्मेशन उगलवाने विचेस इन्हीं मैजिकल ब्रांचेस की मदद से हवा में उड़ते हैं। दूसरी तरफ लायरा और विल की मुलाकात वहां के दो लोकल बच्चों से होती है, एंजेलिका और पाउला। ये बच्चे इन्हें बताते हैं कि यहाँ के सारे एडल्ट स्पेक्टर्स के डर से भाग गए या फिर उनका शिकार हो गए। स्पेक्टर्स बच्चों पर हमला नहीं करते, वो बस एडल्ट ह्यूमंस की आत्माएं खाते हैं। ये लड़कियां विल और लायरा को थोड़ा बहुत खाना देकर वहां से अपने रास्ते चले जाते हैं। देख के लग रहा है कि लायरा और एंजेलिका की आपस में बिल्कुल नहीं जमने वाली। Lyanna Mormont versus Wolverine Junior, काफी मजा आने वाला है। ली स्कोर्सबी सेराफिना और उसके क्लैन के विचेस को अपनी आगे की प्लानिंग बताता है। इसका मानना है कि ग्रुमन के पास एक ऐसा स्पेशल ऑब्जेक्ट है जिसकी मदद से वो लायरा की हिफाजत कर सकता है। अगर स्कोर्सबी को स्पेशल ऑब्जेक्ट या हथियार चाहिए तो उसे पहले ग्रुमन को ढूंढना पड़ेगा। तभी वहां पर दूसरे क्लैन की रानी क्वीन स्काडी आकर सेराफिना से मदद मांगती है कि मैजिस्टेरियन ने इनकी एक विच को किडनैप कर लिया और उसे छुड़ाने में इसे इनकी क्लैन की मदद चाहिए। बट सेराफिना की करंट प्रायोरिटी लायरा मतलब उनकी प्रोफेसी है। स्काडी को अकेले ही मैजिस्टेरियम से लड़ना होगा। मिसेस कोल्टर के सामने वो विच हार मान लेती है और उसे धीरे धीरे इनकी प्रोफेसी के बारे में बताने लगती है। इस सब का कनेक्शन ऑब्वियसली लायरा से है और इनकी प्रोफेसी में लायरा का कोई अलग नाम है। Who is Lyra exactly? फिर अपने प्रोफेसी की रक्षा करने वो विच मौत की देवी याम्बयाका से प्रे करके अपनी जान की कुर्बानी देती है। तब स्काडी यहाँ पहुंचकर विच की इस विश को पूरा करती है और वापस जाने से पहले मैजिस्टेरियम के कुछ मेंबर समेत कार्डिनल को बुरी तरह से घायल करती है। उधर लायरा और विल की दोस्ती बढ़ने लगी है, वो अब एक दूसरे के ऑमलेट बडीज बन गए। बट फिर भी लायरा को विल पर 100% भरोसा नहीं। I mean उसकी लाइफ में आने वाले आधे लोगों ने इसको धोखा दिया है। विल क्या, लायरा को तो अब अपने एलिथियोमीटर पर भी भरोसा नहीं। इसे लगता है कि एलिथियोमीटर इन्हें आधा अधूरा सच बताता है। अगर समय रहते एलिथियोमीटर ने इन्हें वार्न किया होता तो शायद रॉजर नहीं मरता। फिर विल और लायरा को वहां स्पेक्टर का शिकार अडल्ट मिलता है। इसकी हालत भी बिल्कुल वैसी ही है जैसे गॉबलर्स के पकड़े उन बच्चों की थी जिनके डीमंस उनसे अलग किए गए थे, सोललेस जिंदा लाश की तरह। तभी इन्हें एक बिल्ली की चिल्लाने की आवाज आती है। इस बिल्ली को एंजेलिका और शहर के दूसरे बच्चे परेशान कर रहे थे, बट पैन अपना रूप बदलकर बच्चों को वहां से भगा देता है। I think ये वही बिल्ली है जिसका पीछा करते हुए विल ने मल्टीवर्स का पोर्टल ढूंढा था। लगता है इस बिल्ली पर भी नजर रखनी पड़ेगी। स्काडी के हमले में कार्डिनल बुरी तरह घायल हो गए थे, बट वो अब भी जिंदा है। यहाँ मिसेस कोल्टर फादर मैकफेल को एक ऑफर देती है। कोल्टर कार्डिनल को मार देगी। सबको लगेगा कि ये अपने इंजुरीज की वजह से मर गए। इसके मरने के बाद मैजिस्टेरियम फादर मैकफेल को नया कार्डिनल बना देंगे। फिर ये दोनों जितनी चाहे उतनी मनमानी कर सकते हैं। दूसरी तरफ विल और लायरा को पता चलता है कि थोड़े लैंग्वेज डिफरेंसेस और टेक्नोलॉजी को छोड़कर इनकी दुनियाएं बिल्कुल एक जैसी हैं। जैसे ही विल इसे बताता है कि इसकी दुनिया वाले ऑक्सफोर्ड में भी एक जॉर्डन जैसी यूनिवर्सिटी है, लायरा will की दुनिया में जाने की जिद करती है। लायरा को लगता है कि शायद विल की दुनिया के स्कॉलर्स इसे डस्ट के बारे में कुछ बता सकें। विल इससे वादा करता है कि सुबह होते ही वो लायरा को अपनी दुनिया वाले ऑक्सफोर्ड लेकर जाएगा। तभी हम बाहर स्पेक्टर की पहली झलक देखते हैं जो आजादी से अपने नेक्स्ट शिकार की तलाश में घूम रहा था। इतना होने के बावजूद भी लायरा को विल पर पूरा भरोसा नहीं, इसीलिए वो फाइनली एलिथियोमीटर की मदद से विल का कैरेक्टर चेक करती है। एलिथियोमीटर इसे बताता है कि विल ने हाल ही में एक मर्डर किया है, बट will bad murderer नहीं बल्कि यूरिक की तरह एक गुड मर्डरर है। विल बाहर बैठा अपने पापा के लेटर्स पढ़ रहा था कि अचानक उसे सटल नाइफ के विजन्स आते हैं। देख के लग रहा है कि वो नाइफ सामने वाले टावर में है। विल अपना कंट्रोल खोकर उस टावर की ओर खिंचा जा रहा था कि तभी पीछे से इस पर स्पेक्टर हमला करता है और यहाँ होता है एपिसोड 1 खत्म। सटल नाइफ का विल के साथ क्या कनेक्शन है, वो इस टावर में कहाँ से आया और ये स्पेक्टर्स आखिर क्या बला है, इन सब के बारे में हमें धीरे धीरे आगे पता चलेगा। अभी सब कुछ बता के मैं आगे के एपिसोड स्पॉइल नहीं करना चाहता। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो please like, share and subscribe for more videos like this. मैंने ऐसे और भी वीडियोस बनाए जिनके लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। Thank you very much for watching and I am hoping to see you in my next one.